Hello friends, welcome to our YouTube channel Brain4Code Learning. तो आज का जो हमारा टॉपिक है iOS application development के अंदर, वो है किस तरीके से हमने किसी URL की हेल्प के साथ इमेज को डाउनलोड करवाना है अपनी एप्लीकेशन के अंदर। और आज की एग्जांपल के अंदर हम किंगफिशर जो लाइब्रेरी है उसको यूज़ करेंगे with the help of CocoaPods. और अगर लाइब्रेरी की बात करें तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरे पास जो किंगफिशर की जो यहाँ पे लाइब्रेरी का जो कोड है वो गिटहब पे आप देख सकते हैं। इस तरीके से हमें जो इंफॉर्मेशन है वो प्रोवाइड की गई है इस kingfisher library के बारे में। इससे पहले मैंने जो वीडियो tutorial अपने चैनल के ऊपर अपलोड किया था उसमें मैंने आपको बताया था कि कैसे आप URL से इमेज को डाउनलोड कर सकते हैं, मगर उसमें हमने जो लाइब्रेरी यूज़ की थी वो थी SD web image. मगर आज की एग्जांपल के अंदर हम इस kingfisher library को जो है वो यूज़ करेंगे कोकोपोड की हेल्प के साथ। तो चलिए, मेरे पास सबसे पहले सिमुलेटर के अंदर एक लाइव रनिंग एग्जांपल है। पहले मैं इसकी आपको वर्किंग दिखा देता हूं ताकि आपको इसके बारे में थोड़ा सा प्रैक्टिकली नॉलेज मिल पाए, और फिर हम देखेंगे कैसे हमने बड़े इजी वे के साथ इस तरीके की जो एग्जांपल्स को जो है इम्प्लीमेंट करना है अपने iOS devices के लिए Xcode के अंदर with the help of Swift language. और यहाँ पे आप देख सकते हैं सिमुलेटर के अंदर मेरे पास जो एप्लीकेशन है वो रनिंग कंडीशन में है, और ऊपर एक येलो कलर में आप लेबल देख रहे हैं जिस पे मैंने लिखा हुआ है fetch image from URL Kingfisher brackets के अंदर, और URL के आगे एक मैंने टेक्स्ट फील्ड लगाया है ताकि यूज़र जो है वो यहाँ पे इमेज का URL enter कर पाए। एक हमने डाउनलोड वाला बटन लगाया हुआ है और नीचे आप देख सकते हैं मैंने एक इमेज व्यू के अंदर जो डिफ़ॉल्ट इमेज है, जिसको एम्प्टी इमेज भी कह सकते हैं, वो मैंने यहाँ पे प्लेस की हुई है। और ये है हमारा इमेज का लिंक। सबसे पहले इस लिंक को मैं कॉपी करता हूँ और ब्राउज़र में यहाँ पे ओपन करके दिखा देता हूँ कि किस तरीके की इमेज जो है वो यहाँ पे डाउनलोड होगी इस लिंक के थ्रू। तो यहाँ पे डॉग की इमेज है। तो इस लिंक को अब हमने यहाँ पे टेक्स्ट फील्ड के अंदर टाइप करना है HTTPS इस तरीके से images dog.ceo/breeds और यहाँ पे हाउंड अफगान और यहाँ पे N02088094_11570.jpg। और अब मैं जैसे ही, क्योंकि मैंने URL तो टाइप कर दिया, अब मैं जैसे इसे डाउनलोड के ऊपर बटन के ऊपर क्लिक करता हूं तो आप देख सकते हैं इमेज मेरी इंस्टेंटली डाउनलोड होने के बाद यहाँ पे डिस्प्ले हो चुकी है इस इमेज व्यू के अंदर। पहले जब हम URL से इमेज को डाउनलोड करवाते थे तो हम काफ़ी सारा कोड खुद से लिखते थे, जैसे URL session को यूज़ करते थे, डेटा टास्क अप्लाई करते थे और उसके बाद में डेटा की वैलिडेशन करते थे, उसकी कन्वर्जन करते थे। मगर लाइब्रेरी की हेल्प के साथ हमें सारी फंक्शनैलिटी इनबिल्ट ही मिलती है kingfisher के साथ। आपने जस्ट उसके पर्टिकुलर फंक्शन को कॉल करना है और उसको URL पास करना है, बाकी सारा काम जो है वो kingfisher library का ही होगा। और ये तो थी प्रैक्टिकली हमारी एग्जांपल किस तरीके से वर्क करती है। अब हम देखेंगे कि इस एग्जाम्पल के अंदर जो हमने थ्योरी के रिलेटेड जो इम्पॉर्टेंट कंसेप्ट है वो हम यहाँ पे देखेंगे, क्योंकि मैं जितनी भी वीडियोस अपने चैनल के ऊपर अपलोड करता हूँ तो मैं हर बार जो है थ्योरी के रिलेटेड एक दो टर्म्स ज़रूर बताता हूँ, क्योंकि मेरे जो चैनल के Members हैं मैं चाहता हूँ वो खुद से भी गूगल पे सर्च करके इनके बारे में अपनी जो नॉलेज है उनको इन्हांस कर पाएँ। तो चलिए सबसे पहला जो टर्म कंसेप्ट या फिर इसको एक टॉपिक कह सकते हैं वो है kingfisher. तो kingfisher एक काफ़ी पावरफुल और प्योरली स्विफ्ट लैंग्वेज में ही लिखी गई एक लाइब्रेरी है जिसको हम इमेज को डाउनलोडिंग और इमेज को कैश करने के लिए टेम्परेरी एप्लीकेशन की मेमोरी के अंदर स्टोर करने के लिए हम यूज़ करते हैं। और काफ़ी एक अच्छा वे प्रोवाइड करता है ये kingfisher library, ताकि हम रिमोटली का मतलब कहीं दूर से किसी वेब सर्वर के ऊपर पड़ी हुई इमेज, स्टोर की हुई इमेज, उसको हम असेस कर पाएँ और उसे डाउनलोड करवा पाएँ अपनी एप्लीकेशन के अंदर, वो भी ईजिली। और अदर फीचर्स अगर एडवांस लेवल पे आप kingfisher के बारे में प्रैक्टिकली जो इन्फॉर्मेशन है वो गेन करना चाहते हैं तो आप देख सकते हैं कितने अदर फीचर्स जो हैं वो यहाँ पे अवेलेबल हैं। यहाँ पे सबसे पहला है असिंक्रोनस वे के साथ इमेज को डाउनलोड एंड कैश कर सकते हैं। आप प्रीफेच कर सकते हैं इमेजेस एंड शो करवा सकते हैं उन्हें टेबल व्यू, कलेक्शन व्यू के अंदर मल्टीपल इमेजेस को जो कि कैश की गई हुई हैं आपकी एप्लीकेशन के अंदर। कैश से मेरा मतलब है कि टेम्परेरी स्टोर की गई हैं आपकी iOS की मेमोरी के अंदर। आप एनिमेशंस भी लगा सकते हैं इमेजेस के ऊपर, आप कस्टमाइजेबल प्लेस होल्डर या फिर इंडिकेटर भी शो कर सकते हैं जब तक आपकी जो इमेज है वो डाउनलोड होती है। आप लो डेटा मोड सपोर्ट जो है वो ऑन कर सकते हैं। आप इमेज प्रोसेसर और फिल्टर्स को यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं इस kingfisher library की हेल्प के साथ। ये तो थे अदर फीचर्स, मगर हमारा जो मेन मकसद रहेगा वो हमारा रहेगा जो बेसिक फीचर है, इमेज को ईजिली डाउनलोड करवाना किसी URL से किंगफिशर की हेल्प के साथ, वही हम आज की एग्जांपल के अंदर जो है वो सीखेंगे। अब हम प्रैक्टिकली देखेंगे कि ये एग्जांपल इम्प्लीमेंट करना कितना इजी है। तो उसके लिए सबसे पहले इस प्रोजेक्ट को मैं स्टॉप कर देता हूँ, इस पूरे प्रोजेक्ट को मैं क्लोज़ कर देता हूँ। एक नए प्रोजेक्ट के साथ बिल्कुल बिगनिंग से हम जो इसकी इम्प्लीमेंटेशन है वो स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पे प्रोजेक्ट के थ्रू एक सिंगल व्यू ऐप यहाँ पे डेवलप करेंगे। प्रोडक्ट नेम के अंदर आज की एग्जांपल का जो भी नेम आप रखना चाहते हैं वो आप यहाँ पे रख सकते हैं। तो मैं इस तरीके से एक नेम प्रोवाइड कर देता हूँ इस एप्लीकेशन को प्रोडक्ट नेम के अंदर। बाकी सेटिंग्स आपने डिफ़ॉल्ट रहने देनी है और जो लैंग्वेज हम यूज़ करेंगे वो हम करेंगे यहाँ पे स्विफ्ट। अब हमने नेक्स्ट पे क्लिक करना है और अपने लैपटॉप के अंदर आप कहीं पे भी एक फ़ोल्डर क्रिएट कर सकते हैं ताकि आज की एग्जांपल का जो सारा सोर्स कोड है उस पर्टिकुलर फोल्डर के अंदर जो है वो सेव हो पाए। तो मैं इस तरीके से लिख देता हूँ, एक फ़ोल्डर क्रिएट कर देता हूँ और इसको इस फोल्डर के अंदर सारे का सारा प्रोजेक्ट मैंने जो है वो क्रिएट कर दिया है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा जो प्रोजेक्ट है वो क्रिएट हो चुका है। अगर मैं आपको बिल्ड सेटिंग्स के अंदर दिखाऊं तो जो स्विफ्ट का वर्जन है वो है 5 और अगर बात करें Xcode की तो ये है 10.2.1। मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे Xcode का वर्जन। अगर आपके पास इससे हायर वर्जन है तब भी आप इस एग्जाम्पल को इसी वे के साथ ईजिली डेवलप कर पाएंगे। और जो मेरे पास लैपटॉप है ये है मैकबुक एयर। तो आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि अगर आप इस चैनल के ऊपर नए हैं, चैनल की वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल के ऊपर हम डेली प्रोग्रामिंग के रिलेटेड जो वीडियो ट्यूटोरियल्स हैं उनके जो सबसे बढ़िया मेथड्स हैं वो अपलोड करते रहते हैं, जिससे आपको प्रोग्रामिंग सीखने और समझने में काफ़ी हेल्प मिलेगी। और इन केस कहीं पे भी आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आप हमें यूट्यूब की वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं या फिर हमें डायरेक्टली ईमेल भेज सकते हैं। हम कोशिश करेंगे आपकी जो भी क्वेरी होगी उसका जो रिस्पॉन्स है वो जितनी जल्दी हो सके आपको दे पाएँ।
तो मेन डॉट स्टोरी बोर्ड में चलते हैं और इस एग्जांपल का जो ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस है वो रेडी करते हैं। तो ऑब्जेक्ट लाइब्रेरी के थ्रू मैं एक लेबल को यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप करूँगा स्टोरी बोर्ड के ऊपर और इसकी जो विड्थ है वो मैं इंक्रीज़ कर देता हूँ। आप चाहें तो एट्रीब्यूट इंस्पेक्टर में जाके इसकी जो फॉन्ट का साइज़ है वो इंक्रीज़ कर सकते हैं, इसको बोल्ड कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंगली यहाँ पे इस तरीके से। और यहाँ पे बैकग्राउंड कलर जो है वो इसका आप अपने अकॉर्डिंगली रख सकते हैं। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ fetch image from URL Kingfisher इस तरीके से। और इसकी जो हाइट है वो मैं इंक्रीज़ कर देता हूँ, अलाइनमेंट सेंटर में कर देते हैं। अब मैंने इस ऑब्जेक्ट लाइब्रेरी के थ्रू फिर से एक लेबल को ड्रैग एंड ड्रॉप करना है, इसका फॉन्ट इंक्रीज़ करते हैं और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ URL, enter press करते हैं। अब हमने इस ऑब्जेक्ट लाइब्रेरी के थ्रू एक टेक्स्ट फील्ड को यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप करना है। तो मैं चलिए इस टेक्स्ट फील्ड को यहाँ पे इसकी विड्थ इंक्रीज़ कर देता हूँ। अब हमने यहाँ पे एक बटन लेके आना है। तो बटन की जो हाइट एंड इसकी जो विड्थ है वो मैं यहाँ पे इंक्रीज़ कर देता हूँ और इसको हॉरिजॉन्टली अलाइन कर देता हूँ सेंटर में। फॉन्ट इसका 20 कर देते हैं और यहाँ पे लिख देते हैं डाउनलोड। अब आपने इसका जो बैकग्राउंड कलर है वो यहाँ पे सेट कर सकते हैं। मैं यहाँ पे स्काई ब्लू कर देता हूँ और जो इसका टेक्स्ट कलर है वो मैं यहाँ पे कर देता हूँ ब्लैक कलर। और अब आप देख सकते हैं बटन मेरा जो प्लेस हो चुका है। अब मैंने ऑब्जेक्ट लाइब्रेरी के थ्रू एक इमेज व्यू को यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप करना है और अब इसे मैं ड्रैग करता हूँ और इसकी भी जो विड्थ एंड हाइट है यहाँ पे भी सेट कर सकता हूँ। मैं यहाँ पे कर देता हूँ 375 और यहाँ पे भी 375। इस तरीके से आप विड्थ एंड हाइट इसकी जो है वो सेट कर सकते हैं। अब आप देख सकते हैं जो मेरी ऐप है यहाँ पे मैं इसको रन करके बताता हूँ आपको। पुरानी ऐप को जो मैंने पहले इम्प्लीमेंट की थी, एक इमेज जो है डिफ़ॉल्ट इमेज जो है वो मैंने यहाँ पे डिस्प्ले करवाई हुई है, जो बेसिकली एक एम्प्टी इमेज की तरह है। तो ये इमेज जो है हमने पहले से ही इंटरनेट से डाउनलोड करके यहाँ पे रखी हुई है, आप देख सकते हैं इस तरीके से इसका कुछ व्यू है। तो इस इमेज को आपने करना क्या है, इस असेस फोल्डर में लेके आना है। तो यहाँ पे इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे इस तरीके से माउस की हेल्प के साथ। चलिए मैंने इंपोर्ट कर लिया है अपने प्रोजेक्ट के अंदर इस इमेज को। अब मेन डॉट स्टोरी बोर्ड में चलते हैं और यहाँ पे इस इमेज को सेट कर देते हैं। तो मैं यहाँ पे एट्रीब्यूट इंस्पेक्टर के थ्रू यहाँ पे जो इमेज मैंने ड्रैग एंड ड्रॉप की है इसको मैं यहाँ पे अप्लाई कर देता हूँ। अब हमने इन सारे UI elements को इस तरीके से माउस की हेल्प के साथ सिलेक्ट करना है और यहाँ पे डायरेक्टली ऐड मिसिंग कंस्ट्रेंट्स पे क्लिक करना है ताकि कंस्ट्रेंट्स ऑटोमेटिकली यहाँ पे अप्लाई हो जाएं। क्योंकि मेरा जो मेन फोकस है वो kingfisher library की तरफ रहेगा, इसलिए मैंने इंडिविजुअली कंस्ट्रेंट्स अप्लाई नहीं किए, डायरेक्टली मिसिंग कंस्ट्रेंट जो है वो Xcode के थ्रू यहाँ पे अप्लाई कर दिए हैं। अब हम जो यहाँ पे कोकोपोड के थ्रू जो है लाइब्रेरी को यूज़ करेंगे किंगफिशर की, तो वो किस तरीके से करना है उसके लिए बड़ा सिंपल वे है। आप इस प्रोजेक्ट को पहले क्लोज़ कर दें, उसके बाद में आपने टर्मिनल यहाँ पे ओपन करना है। तो मैं यहाँ पे टर्मिनल ओपन कर लेता हूँ। अब आपने, मैं इसको थोड़ा फ़ॉन्ट इंक्रीज़ कर देता हूँ ताकि आप क्लियरली देख पाएँ यहाँ पे। अब हमने इस फाइंडर ऐप के थ्रू प्रोजेक्ट को, जो फोल्डर है हमारा प्रोजेक्ट, यहाँ पे आपने प्रोजेक्ट को क्रिएट किया था वो यहाँ पे आपने ओपन करना है प्रोजेक्ट। तो मैं यहाँ पे प्रोजेक्ट वाला फोल्डर जो है वो यहाँ पे ओपन कर देता हूँ। तो आप देख सकते हैं ये है हमारा प्रोजेक्ट वाला पूरा कंप्लीट फोल्डर जिसका ये है पाथ। अब हमने यहाँ पे लिखना है cd space देने के बाद इस फोल्डर को ड्रैग एंड ड्रॉप करना है इस टर्मिनल के ऊपर। तो आपका पूरे का पूरा पाथ आपको लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ऑटोमेटिकली यहाँ पे ये एम्बेड हो जाएगा। आपने एंटर प्रेस करना है। तो चलिए आप अब फोल्डर के अंदर जा चुके हैं। अब आपने एक कमांड लिखनी है यहाँ पे पोड इन it. तो ये बेसिकली इनिशियलाइज़र है, इससे पोड फाइल जो है वो आपकी बनेगी। तो आपने एंटर प्रेस करना है। तो अब आप प्रोजेक्ट के अंदर जाके देखेंगे कि आपकी एक पॉड फाइल जो है वो यहाँ पे बन चुकी है। ये है, इसको मैं ओपन करता हूँ किसी एडिटर के थ्रू, टेक्स्ट एडिटर के थ्रू, और इसको भी मैं थोड़ा इंक्रीज़ कर देता हूँ इसका फॉन्ट ताकि आप यहाँ पे क्लियरली देख पाएँ। अब आप अगर यहाँ पे गिटहब की लाइब्रेरी में जाएँ तो आप देखेंगे कि किस तरीके से आपने जो पोड है उसे यूज़ करना है। तो आप यहाँ पे इस तरीके से वर्जन जो पोड का है वो 7.0 जो है वो यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं लिखा हुआ है पोड किंगफिशर और उसके बाद में जो वर्जन आपने यूज़ करना है वो। तो मैं इसी को यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ, इसी कोड को कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पे जो टेक्स्ट एडिटर है इसके अंदर यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं इस तरीके से। आप देख सकते हैं पहले पोड, फिर सिंगल कोड के अंदर किंगफिशर, उसके बाद में उसका कौन सा वर्जन यूज़ करना चाहते हैं। और इसको मैं एक बार सेव कर देता हूँ। और अब हमने फिर से टर्मिनल को ओपन करना है और यहाँ पे लिखना है पोड इंस्टॉल और एंटर प्रेस करना है। तो जैसे ही आप एंटर प्रेस करेंगे आपका जो इंटरनेट है वो भी ऑन होना चाहिए, क्योंकि तभी आपकी जो लाइब्रेरी की जो फाइल्स हैं वो डाउनलोड हो पाएंगी। तो जो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो पोड इंस्टॉलेशन है वो कंप्लीट हो चुकी है यहाँ पे। अब हम करेंगे क्या, अब एक एक्स्ट्रा फाइल यहाँ पे बन चुकी है जो कि है किंगफिशर वर्क स्पेस। इस तरीके का आइकॉन है, आप देख सकते हैं। ये पहले वाले प्रोजेक्ट के आइकॉन से थोड़ा डिफरेंट है। ये ब्लू कलर का है पहले वाला और ये वाइट कलर की बैकग्राउंड में है। इसको अब आपने ओपन करना है डबल क्लिक करके। अब आपने इसको एक्सपेंड करना है और फिर से अपना जो ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस आपने इम्प्लीमेंट किया था उसको ओपन करना है। तो अब हम इन रिक्वायर्ड UI elements के जो IB outlet and IB action है वो क्रिएट करेंगे। तो उसके लिए मैं अपना जो फेवरेट मेथड है वही यूज़ करूँगा जो कि है असिस्टेंट एडिटर। तो मैं असिस्टेंट एडिटर में चलता हूँ। मेरे माउस का कर्सर देखिए यहाँ पे, ये है असिस्टेंट एडिटर। अब साइड वाले पैनल्स को मैं हाइड कर देता हूँ ताकि आप क्लियरली देख पाएँ यहाँ पे। तो बाय डिफ़ॉल्ट जो क्लास यहाँ पे ओपन हुई है वो है व्यू कंट्रोलर क्लास। अब आपने इसके अंदर सबसे पहले इसे टेक्स्ट फील्ड का जो IB outlet है वो क्रिएट करना है। तो उसे क्रिएट करने के लिए मैं यहाँ पे कंट्रोल की को प्रेस करते हुए इसे सेलेक्ट करके इसे यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप करूँगा और नेम आप कोई भी रख सकते हैं, मैं अपने अकॉर्डिंगली इस तरीके से रख देता हूँ नाम URL text field. इसे कनेक्ट कर देते हैं। अब आपने इस बटन को सिलेक्ट करना है, कंट्रोल की को प्रेस करते हुए ड्रैग एंड ड्रॉप करना है सबसे नीचे, क्योंकि अब हमने जो IB outlet है वो क्रिएट करना है, सॉरी IB action create करना है, इसलिए मैंने नीचे ड्रॉप किया इसे। और इसका नेम रख देते हैं डाउनलोड इमेज, इसे कनेक्ट कर देते हैं। अब इस इमेज व्यू को सिलेक्ट करेंगे, यहाँ से कंट्रोल की को प्रेस करते हुए ऊपर ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे और IB outlet का जो नेम है वो आप कोई भी रख सकते हैं, मैं यहाँ पे रख देता हूँ माई इमेज व्यू और इसे भी कनेक्ट कर देते हैं। आप देख सकते हैं IB outlets and IB action जो है वो यहाँ पे क्रिएट हो चुका है। फिर से स्टैंडर्ड एडिटर के अंदर चलते हैं, साइड वाले पैनल्स को अनहाइड करते हैं और एक बार इसे सेव करते हैं। अब मैं फिर से हाइड करता हूँ साइड वाले पैनल्स को। अब हम अपना जो कोड है वो लिखेंगे। बड़ा इजी है किंगफिशर को यूज़ करना, लाइब्रेरी को। सबसे पहले ऊपर लाइब्रेरी को इंपोर्ट करते हैं। यहाँ पे मैं लिखूँगा किंगफिशर। देख लेते हैं यहाँ पे लाइब्रेरी आ क्यों नहीं रही है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं जो मैंने वर्जन यूज़ किया था वो किया था 7.0, मगर इसके लिए जो Xcode चाहिए वो चाहिए 13। तो चलिए थोड़ा पुराना वर्जन यहाँ पे हम यूज़ करेंगे। तो मैं प्रोजेक्ट को फिर से क्लोज़ करता हूँ, यहाँ पे पोड फाइल को यहाँ पे ओपन करता हूँ और अब मैं यहाँ पे जो यूज़ करूँगा फोल्डर को पहले ओपन करते हैं यहाँ पे, जिस फोल्डर में पोड फाइल हमारी जो है क्रिएट हुई थी। तो मैंने थोड़ी बाय मिस्टेक यहाँ पे नया वर्जन इंस्टॉल कर दिया, तो मैं इसको फिर से 4.0 करता हूँ और इसको एक बार सेव करते हैं यहाँ पे, और फिर से मैं टर्मिनल के थ्रू यहाँ पे ओपन करूँगा और यहाँ पे मैं पोड इंस्टॉल करता हूँ दोबारा से। चलिए, मैंने पोड इंस्टॉल फिर से कर दिया है। 4.0 इस टाइम पे मैंने यूज़ की है लाइब्रेरी। अब मैं फिर से इसको ओपन करता हूँ अपने प्रोजेक्ट को यहाँ पे वर्क स्पेस के थ्रू, और अब हम यहाँ पे फिर से इंपोर्ट करके देखेंगे हमारी kingfisher library. और यहाँ पे मैं लिखता हूँ इंपोर्ट। चलिए, kingfisher library मेरी जो है वो आ चुकी है। पहले मैंने गलती से 7.0 जो कि लेटेस्ट Xcode के लिए था वो यूज़ किया था, मगर मेरे पास जो वर्जन है वो पुराना है Xcode का, इसलिए मैंने kingfisher की 4.0 जो लाइब्रेरी है वो यूज़ की है। आपको मैं फिर से दिखा देता हूँ पोड फाइल ओपन करके, ताकि आप फिर से क्लियरली यहाँ पे देख पाएँ। चलिए मैं इसको जूम कर देता हूँ थोड़ा सा। तो ये वाली जो वर्जन है वो आपने यूज़ करना है अगर आपका Xcode पुराना है, अगर आपका Xcode नया है तो नया जो वर्जन है वो आप यूज़ कर सकते हैं। चलिए अब कोडिंग की तरफ चलते हैं। तो कोडिंग बड़ी इजी है। सबसे पहले हम गार्ड स्टेटमेंट यूज़ करेंगे URL को चेक करने के लिए, जो URL user ने टेक्स्ट फील्ड के अंदर जो है वो एंटर किया है। तो यहाँ पे टेक्स्ट फील्ड के थ्रू मैं उसके टेक्स्ट प्रॉपर्टी के थ्रू उसको गेट करूँगा, और अगर तो गार्ड स्टेटमेंट प्रॉपरली उसको वैलिडेट कर पाती है फिर तो ठीक है, नहीं तो एल्स में आपका जो एरर मैसेज है वो हम शो करवाएंगे आउटपुट विंडो के थ्रू कि invalid URL entered kindly check. और अगर तो URL बिल्कुल वैलिडेट हो जाता है तो माई इमेज के थ्रू अब जो हमारी kingfisher library है उसका एक फंक्शन हम यहाँ पे कॉल करेंगे जिसका नेम है kf.setImage, और उसको URL पास करेंगे इस इमेज URL के थ्रू जो गार्ड स्टेटमेंट के थ्रू हमने वैलिडेट किया है। और प्रिंट स्टेटमेंट के बाद आपने रिटर्न भी तो करना है ताकि प्रोसेसिंग आगे ना बढ़ पाए। तो मैं इसको एक बार सेव करता हूँ और अब हम इस पुरानी ऐप को यहाँ पे बंद कर देते हैं। यहाँ पे मैंने पुरानी ऐप को बंद कर दिया है और इस नई ऐप को अब हम बिल्ड एंड रन करते हैं और देखते हैं किस तरीके से इसकी जो आउटपुट है वो निकल के आती है। तो ऐप हमारी यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रोसेसिंग होने के बाद बिल्ड हो चुकी है सक्सेसफुली। इंस्टॉल होने के बाद इसकी आउटपुट कैसे आती है वो अब हम देखेंगे। तो ऐप यहाँ पे वर्क भी कर रही है प्रॉपरली। अब हम इस इमेज का जो URL है इसको यहाँ पे टाइप करेंगे https images.dog.ceo और यहाँ पे लिखेंगे ब्रीड्स, यहाँ पे अब हम करेंगे हाउंड अफगान और अब हमने लिखा N0 2088094_11570.jpg और ये हमने URL यहाँ पे टाइप कर दिया। और जैसे मैं डाउनलोड बटन के ऊपर क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हैं इमेज मेरी जो है वो डाउनलोड होने के बाद प्लेस हो चुकी है अपने इमेज व्यू के ऊपर। तो अब हमारी जो एग्जांपल है वो प्रॉपरली वर्क कर रही है। kingfisher library ने हमें केवल एक सिंगल लाइन से जो है वो सारी जो फंक्शनैलिटी है इमेज को डाउनलोड करने वाली किसी URL से वो प्रोवाइड कर दी है। तो काफ़ी टाइम यहाँ पे हमारा बचता है क्योंकि मोस्टली फंक्शनैलिटी अब इस लाइब्रेरी के थ्रू जो है वो आप यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको आज की एग्जांपल के बारे में नॉलेज मिल चुकी है कि कैसे आपने इमेज को किसी URL से फैच करना है, डाउनलोड करवाना है with the help of Kingfisher library, जो कि हमने कोकोपोड के थ्रू जो है इंस्टॉल की है, एम्बेड की है अपनी प्रोजेक्ट के अंदर, तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कीजिए। अगर और भी वीडियोस हमारे चैनल के ऊपर आप इसी तरीके से देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए ताकि जैसे हम कोई नई वीडियो अपने चैनल के ऊपर अपलोड करें तो उस वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास जो है वो पहुंच पाए। तो चैनल के साथ बने रहिए, वीडियोस देखते रहिए, प्रोग्रामिंग सीखते रहिए। Thanks friends for watching our videos. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर किसी नए टॉपिक के साथ। तब के लिए बाय बाय।